नारायण नारायण। प्रभु, मैं ये नहीं समझ पा रहा कि इस काल के और मत्स्य अवतार में क्या संबंध है। कौन है ये कालकेय?
देव ऋषि, कई मनवांतर पूर्व जब संसार में प्रथम जल प्रलय आया था और मैंने मत्स्य अवतार धारण करके इस संसार की रक्षा की थी, उस जल प्रलय का कारण ये कालकेय ही था, क्योंकि कालकेय अपनी अभिजित शक्तियों से संसार में सत्य, शिव और सुंदर में आस्था रखने वाले सभी मनुष्यों का अंत नहीं कर रहा था, बल्कि उन्हें असुर बनाकर अपने साम्राज्य का विस्तार कर रहा था।
बना दो इस संसार को पूर्ण आसुरी, कोई भी शेष बचना नहीं चाहिए। जब यहाँ सब असुर हो जाएंगे तो इस संसार में अवश्य ही हम असुरों का साम्राज्य होगा।
भागो भागो, कल्कि आ गया।
उसके शस्त्रों से स्वयं को बचाओ, अन्यथा हम सब असुर बन जाएंगे। भागो!
देवऋषि, और इस प्रकार ही उस कालकेय ने धरती पर रहने वाले सभी जीव जंतुओं को असुर बना दिया था। कुछ ही मनुष्य थे जो असुरी प्रभाव से मुक्त थे और ऐसा प्रतीत हो रहा था कि आने वाले सात दिनों के भीतर ही संपूर्ण धरती असुरी हो जाएगी। उस समय धरती पर साम्राज्य था सत्यव्रत मनु का।
हे मत्स्य, काश काश कि मैं आप सभी जीवों की रक्षा कर पाता, किंतु कालकेय के पास इतनी शक्तियां हैं कि मैं भी उसे रोक पाने में असमर्थ हूं, जिसके कारण इस संसार के सभी जीव धीरे धीरे असुरी बनते जा रहे हैं।
राजन, यदि आप चाहें तो कालकेय से इस संसार की रक्षा कर सकते हैं।
प्रभु, प्रभु आप,
राजन, मैं बस देखना चाहता था कि आपके भीतर जीव जंतुओं के लिए मोह है कि नहीं। आप मेरी परीक्षा में उत्तीर्ण हुए राजन। अब संसार की रक्षा करने का भार स्वयं आप पर है।
परंतु प्रभु ये कैसे संभव है प्रभु? काल के एक अधर्म से मैं सभी जीवों की रक्षा कैसे करूंगा प्रभु?
राजन, संसार की रक्षा करने का केवल एक मार्ग है, जल प्रलय।
जल प्रलय?
हाँ राजन, इसलिए आप जाइए और एक बड़ी नाव तैयार कीजिए और इस नाव में सभी महत्वपूर्ण जीव जंतुओं, वृक्षों के बीजों, सप्तऋषियों और वेद पुराणों को सुरक्षित कीजिए। आपके पास केवल सात दिन का समय है। आज से सातवें दिन कालकेय का अंत करने के लिए जल प्रलय होगा और मैं स्वयं मत्स्य अवतार धारण करके आपकी नाव खींचूंगा, ताकि आपके साथ सुरक्षित सभी जीव जंतुओं के साथ प्रलय के बाद इस संसार का पुनः निर्माण हो सके।
जैसी आपकी आज्ञा प्रभु।
नारायण नारायण। किंतु प्रभु, आपने जिस प्रकार अनेकों शक्तिशाली असुरों का वध कर इस संसार की रक्षा की है, उसी प्रकार आप कालकेय का भी वध कर सकते थे प्रभु। इसके लिए जल प्रलय की क्या आवश्यकता थी?
देवऋषि, अंत तो केवल एक असुर का हो सकता है, किंतु उस समय संपूर्ण धरती ही असुरी हो चुकी थी, इसलिए उसको रोकने का केवल एक ही मार्ग था, जल प्रलय। और वही हुआ। सात दिन के पश्चात संपूर्ण संसार में एक भयंकर जल प्रलय आया।
नहीं नहीं, ऐसा नहीं हो सकता। संसार में मेरा अंत नहीं हो सकता।
कहां तो वर्षा हो नहीं रही थी और अब हुई है तो धरती और आकाश एक हो गया।
दामोदर, वर्षा हो तो समस्या और ना हो तो भी समस्या।
दामू काका, इतने दिनों बाद तो वर्षा हुई, खाइए और आनंद मनाइए, चिंता किस बात की।
बलराम, आधे दिन की वर्षा में सभी नदियां और पोखर जलमग्न हो गई हैं, जबकि पहले पूरे माह में इतना पानी एकत्रित नहीं होता था।
दामोदर, होता है कभी कभी, वर्षा रुक गई है, पानी भी निकल जाएगा, तुम चिंतित मत हो।
मैया, आप एक ही कार्य बार बार क्यों कर रही हैं?
लल्ला देखना, कब से इस जल को सुखाने का प्रयत्न कर रही हूँ, किंतु ये जल है कि वापस आ जाता है, सूखता ही नहीं।
मैया, अभी वर्षा हुई थी ना, इसलिए हो सकता है कि ये ना सूख रहा हो। सूख जाएगा, पहले कुछ खाने को दे दो, बहुत भूख लगी है।
हाँ लल्ला, अभी तेरे लिए माखन ले आती हूँ।
मैया सत्य कह रही थी, ये जल सूख क्यों नहीं रहा है? बात क्या है?
क्या बात है कान्हा, क्या हुआ?
दाऊ देखिए ना, ये जल सूख ही नहीं रहा है।
वो इसलिए क्योंकि ऐसे कार्य थोड़े से बल लगाकर किए जाते हैं। देखो मैं अभी सुखाता हूँ।
दाऊ, अब आप क्या कहेंगे?
कान्हा, जल का तो काम ही है गीला करना, इसमें इतना सोचना क्या?
नहीं दाऊ, ऐसा लग रहा है कि धरती इस जल को सोख ही नहीं रही है।
धरती कैसे सोखेगी जल? धरती के रोम छिद्रों को मैंने कर दिया है जो बंद। वर्षा का सारा जल धरती पर एकत्रित हो जाएगा, फिर आएगा जल प्रलय और धरती हो जाएगी जलमग्न।
सत्य कहा तुमने कालकेय, किंतु केवल एक दिन की वर्षा से जल प्रलय कैसे होगा? तुम्हें स्मरण है ना? तब जल प्रलय का कारण तुम अवश्य बने थे, किंतु जल प्रलय देवता लेकर आए थे तुम्हारा अंत करने के लिए। तो इस बार कैसे होगा जल प्रलय?
अवश्य आएगा प्रलय कंस। मैं संसार के सारे मेघों को ब्रजमंडल के आकाश में खींच लूंगा। फिर तब तक वर्षा होगी जब तक जल प्रलय ना आ जाए। तब इन सबको बचाने के लिए उस विष्णु को मत्स्य रूप धारण करना ही होगा।
ये जल कुछ असामान्य लग रहा है।
गुरुदेव प्रणाम। गुरुदेव।
कान्हा, आप यहाँ?
गुरुदेव, क्या आपको भी वही आभास हो रहा है जो मुझे हो रहा है?
हाँ कान्हा, पिछले दिनों ये जो वर्षा हुई ये साधारण वर्षा नहीं थी। इस वर्षा के जल में कोई नकारात्मक गुण विद्यमान है। ये देखो, इस जल को देखो। ये जल तुम्हें कुछ असामान्य नहीं लग रहा? कान्हा, ऐसा लग रहा है जैसे पिछले दिनों जो भी वर्षा हुई उस वर्षा के जल की एक बूंद को भी धरती मां ने ग्रहण ना किया हो। ऐसा प्रतीत होता है जैसे धरती माता ने इस जल के लिए अपने रोम छिद्रों को बंद कर लिया हो।
गुरुदेव, इसका कोई ना कोई कारण तो अवश्य होगा। कहीं ऐसा तो नहीं कि कोई बड़ा संकट आने वाला है?
हाँ कान्हा, तुम सत्य कह रहे हो, मुझे भी ऐसा ही प्रतीत हो रहा है।
गुरुदेव, इस समस्या को हम कैसे समझ सकते हैं और इसका समाधान कैसे निकाल सकते हैं?
कान्हा, जल से जुड़ी समस्या के विषय में हमें स्पष्ट रूप से केवल और केवल वरुण देव बता सकते हैं। हमें वरुण देव का आह्वान करना होगा।
लल्ला, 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 लल्ला कहाँ है तू? लल्ला, बलराम, लल्ला को देखा क्या? लल्ला, लल्ला,
यशोदा, आप कान्हा को क्यों पुकार रही हो?
नंद जी देखिए ना, लल्ला कहीं मिल ही नहीं रहा। लल्ला,
यशोदा, तुम तो जानती हो ना कि वो नटखट स्वभाव का है, आज यहाँ तो कल वहां। अवश्य कहीं ना कहीं बैठकर वो माखन चुराने की नीति बना रहा होगा या किसी गोपी को सता रहा होगा।
नंद जी, लल्ला बड़ा उद्दंड हो गया है और आजकल तो कहाँ जा रहा है, मैया को बताने की आवश्यकता भी नहीं समझता। लल्ला!
काकी, सत्य कहा आपने, कान्हा इतना उदंड हो गया है कि वो अपने से बड़ों की बात सुनता ही नहीं। अब देखिए मुझे, मैं अपने से बड़ों की प्रत्येक बात सुनता हूँ कि नहीं? किंतु कान्हा मेरी बात सुनता ही नहीं, उल्टा मुझसे ही अपनी बात मनवा लेता है, जबकि मैं उसका बड़ा भाई हूँ। आने दीजिए उस कान्हा को काकी, मैं उसका कान पकड़ के आपके पास लाऊंगा, तब वो सुधरेगा।
हाँ बलराम, अब तुम्हें ही सुधारना पड़ेगा अपने छोटे भाई को, क्योंकि मैया के हाथों से तो वो निकल गया।
नंदरानी, नंदरानी, बरसाना से कान्हा के लिए माखन आया है, इसे कहाँ रखूं?
मैं स्वयं ले लेती हूँ।
काकी!
अरे यशोदा, तुम तुम ठीक हो ना?
हाँ नंद जी, पता नहीं मेरा पैर कैसे फिसल गया।
तुम फिसल कैसे गई?
ये देखो, जब यहाँ जल एकत्रित है तो फिसलन तो होगी ही ना काकी।
नंद जी, इस जल को मैंने कितनी बार सुखाने का प्रयत्न किया, किंतु ये जल है कि सूखता ही नहीं।
परंतु ये कैसे संभव है?
नंद बाबा, नंद बाबा, नंद बाबा, नंदरानी सत्य कह रही है।
पूरे ब्रजमंडल का यही हाल है। कल जो वर्षा हुई है उसका जल जस का तस बना हुआ है। ऐसा लग रहा है कि धरती उसे ग्रहण ही नहीं कर रही है।
ये तो गंभीर समस्या है। यशोदा, तुम चल के विश्राम करो, चलो।
कान्हा भी तो यही कह रहा था, तब लगता है अवश्य ही वो इसके बारे में पता करने गया होगा। मुझे कान्हा को ढूंढना होगा।
ओम अपां पतये वरुणाय नमः। ॐ तत्त्वया मे ब्रह्मणा वन्दमानस्त दशास्ते यजमानो हवीर्भ्यः। अहेमानो वरुणे हवो द्युरुष्ठ समान आयुः प्रमोष्यः। मकरस्तं पाशास्तमं भासं पतीश्वरम् आवाहे प्रतीचीशं वरुणायावसा पतिम्। ॐ अपां पते वरुणाय नमः। ॐ अपां पते वरुणाय नमः। हे वरुण देव, हम आपका आह्वान करते हैं, प्रकट हों देव, हमें दर्शन दीजिए वरुण देव।
ऋषिवर, मैं यहां हूं,
किंतु वरुण देव, हम आपको देख क्यों नहीं पा रहे हैं?
क्योंकि इस समय मैं आपके सामने आने में असमर्थ हूं,
हम कुछ समझ नहीं पा रहे वरुण देव, आप हमारे सम्मुख क्यों नहीं आ सकते? क्या हमसे कोई भूल हो गई है देव?
क्योंकि मुझे स्वयं ही नहीं पता कि मैं कहां हूं। मैं इस समय बंदी हूं ऋषि गर्गाचार्य।
वरुण देव और बंदी, ये कैसे संभव है?
गुरुदेव, अब हम क्या करें?
मुझे अपनी दिव्य शक्ति से वरुण देव को देखना होगा कान्हा।
ऋषिवर, जितना शीघ्र हो सके मुझसे मिलने का प्रयास कीजिए, अन्यथा इस संसार में एक बहुत बड़ा अनर्थ हो जाएगा।
मेरा संदेह सत्य निकला कान्हा। जल तत्व पर से वरुण देव का नियंत्रण समाप्त हो रहा है और इससे संसार में कुछ भी अनिष्ट हो सकता है। देखो कान्हा, ये जल साधारण जल नहीं है, इसका वर्ण रक्त के समान है। ये जल आसुरी है।
इसका क्या अर्थ है गुरुदेव?
कान्हा, किसी बहुत ही बलशाली असुर ने वरुण देव को पराजित करके जल तत्व पर अधिकार कर लिया है और अब वो जल तत्व से कोई भी अनर्थ कर सकता है।
तो हम क्या करें गुरुदेव? इस समस्या का समाधान क्या है?
इस समस्या और इसके समाधान के विषय में स्पष्ट रूप से केवल वरुण देव ही कुछ बता सकते हैं। अतः कान्हा, आपको शीघ्र अतिशीघ्र वरुण देव को ढूंढना होगा।
किंतु गुरुदेव, मैं वरुणदेव को कहाँ ढूंढूं?
कान्हा, मैं तुम्हें केवल इतना बता सकता हूं कि इस समय वरुण देव उत्तर दिशा में मिनाद वन में कहीं बंदी हैं। ये एक उजाड़ और निर्जन वन है। कान्हा, तुम्हें वहीं जाकर उन्हें खोजना होगा।
जो आ गया गुरुदेव। यहाँ किसे ढूंढने की बात चल रही है?
अच्छा हुआ दाऊ जो आप आ गए। चलिए अभी हमें एक महत्वपूर्ण कार्य करने चलना है।
कान्हा, किंतु पहले यह तो बताओ कि वो महत्वपूर्ण असुर है कौन?
ओह दाऊ, आपको सदैव असुर ही दिखाई देते हैं। ये कोई असुर का संकट नहीं, किंतु प्राकृतिक संकट है।
कान्हा, यह प्राकृतिक संकट क्या होता है? क्या ये असुर से भी बड़ा संकट होता है?
दाऊ, प्रश्न मत पूछिए, चलिए मेरे साथ, आपको सब समझ में आ जाएगा।
चलो कान्हा, शीघ्रता करो, चलो।
नंद बाबा, नंद बाबा, नंद बाबा, नंद बाबा,
क्या हुआ?
क्या हुआ दामोदर? ये देखिए नंद बाबा। क्या हुआ, तुम इतने भयभीत क्यों हो?
नंद बाबा, आपका संदेश सत्य निकला। लगता है कोई बहुत बड़ी आपदा आने वाली है। वो देखिए।
हे ईश्वर, इतने भयानक मेघ मैंने अपने जीवन में इससे पहले कभी नहीं देखे।
नंद बाबा, इन मेघों को देखकर ऐसा लग रहा है इसमें से जल नहीं, रक्त की वर्षा होने वाली हो। नंद बाबा।
नंद बाबा, हो ना हो ये कंस का ही कोई नया षड्यंत्र है।
ये कंस का षड्यंत्र है या प्रकृति का खेल, परंतु हमें इससे सतर्क रहना होगा। तुम एक काम करो, कुछ ग्वालों को जमा करके आसपास के गांव में जाओ और सबको इस संभवित आपदा से सतर्क रहने को कहो।
ठीक है नंद बाबा, चलिए
चलिए
चलो। कान्हा, इस प्रकार हम और कितनी देर तक चलते रहेंगे? गुरुदेव ने जिस वन के बारे में बताया था वो तो अभी बहुत दूर है।
इसलिए तो हमें शीघ्र करना चाहिए ताकि हम वहाँ शीघ्रता से पहुंच सके।
कान्हा, मैं तुमसे कब से पूछ रहा हूँ कि हम वैनाद वन में क्या करने वाले हैं, किंतु तुम हो कि बताते ही नहीं।
दाऊ, आप बस इतना समझ लीजिए कि ब्रजमंडल पर कोई बहुत बड़ा संकट आने वाला है और उसका समाधान केवल मैनाद वन में ही मिल सकता है, इसलिए शीघ्रता कीजिए दाऊ।
कान्हा पीछे हटो, एक मगर के भेष में कोई असुर है।
दाऊ दाऊ दाऊ,
शांत हो जाइए दाऊ।
कान्हा, तुमने मुझे रोक क्यों दिया?
दाऊ, क्योंकि ये मगर हमसे कुछ कहना चाहता है।
किंतु कान्हा, मुझे समझ में नहीं आ रहा है कि क्या कह रहा है।
दाऊ, ये वरुणदेव का वाहन है और ये जानता है वरुणदेव को कि वो कहाँ है।
और ये वरुणदेव बीच में कहाँ से आ गए?
आप मेरे साथ चलिए, मैं आपको सब बताता हूँ।
ठीक है कान्हा, चलो।